हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक बहुत ही ब्यूटीफुल सा और super tasty cake butterscotch tea time cake. ये दिखने में जितना डिलीशियस लग रहा है, खाने में उतना ही यमी है और आपको ऊपर से जो शाइनिंग नज़र आ रही है, हम लोगों ने उसके ऊपर ग्लेज डाला है जो इसको और ज़्यादा यमी बनाएगा। ये केक ना ही बिना ओवन, बिना बटर, बिना Condensed Milk से बना है और आप देख सकते हैं उसका स्पंज कितना परफेक्ट आया है। एगलेस केक है ये और बहुत ही स्पंजी बना है और बहुत ही कम टाइम में ये बनके कम इंग्रेडिएंट के साथ रेडी हो जाता है। तो चलते हैं रेसिपी की तरफ। इसके लिए यहाँ पे मुझे लगने वाला है Curd, थोड़ा सा Maida, पाउडर Sugar, Oil यहाँ पे मुझे लगने वाला है, baking powder, baking soda, butterscotch essence और थोड़ा सा Yellow colour. तो सबसे पहले हम लोग एक बाउल ले लेते हैं, उसमें मैं डाल देती हूँ 1 Cup Curd. ये मेरा घर का बनाया हुआ Curd है, आप रेडीमेड Curd भी यूज़ कर सकते हैं। इस से इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। उसमें मैं डाल देती हूँ चीनी। चीनी यहाँ पे मैंने ली है आधा कप प्लस 2 टेबलस्पून। अब इन दोनों को भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसमें हम लोग डाल देते हैं 1 चम्मच Baking Powder और यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ आधा चम्मच Baking Soda और इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और आप यहाँ पे देख सकते हैं जैसे मैंने Baking Powder Baking Soda डाल दिया तो यहाँ पे बबल्स आना स्टार्ट हो जाता है। तो ये जो हमारा बैटर बना है फ़िलहाल इसको मैं 5 मिनट ऐसे ही रख देती हूँ। 5 मिनट के बाद मैं आपको दिखाती हूँ, आप देख सकते हैं, देखिए कितने अच्छे से और बबल्स आना स्टार्ट हो गया है। तो अब इस स्टेज पे हम लोग डालेंगे Maida, 1 Cup Maida. तो इसको मैं छान लेती हूँ अच्छे से, जिससे एयर बनेगा और एयर जैसे ही बनेगा उसमें क्या हो जाएगा कि जो स्पंज है वो बहुत अच्छा आता है। इसमें ऐड कर देते हैं 3 टेबलस्पून Oil, ये रेगुलर कुकिंग Oil है। 1 चम्मच मैं डाल देती हूँ बटर स्कॉच का इसेंस और उसको और थोड़ा सा बटर स्कॉच का लुक देने के लिए इसमें डालूँगी मैं थोड़ा सा Yellow colour. तो आप देख सकते हैं इन सबको अच्छे से करेंगे हम लोग मिक्स। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि दूध डालने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको थोड़ा बैटर गाढ़ा लगे तो आप दूध एडजस्ट कर सकते हो। बैटर की कंसिस्टेंसी आपका दही कितना गाढ़ा है उस पर भी डिपेंड करेगा। ब्रेड टिन में मैंने इसको डाल दिया है, आप नॉर्मल टिन में भी इसको बना सकते हो। अभी चलिए इसको हम लोग बेक कर लेते हैं ओवन या फिर कढ़ाई में। यहाँ पे मैंने कढ़ाई को, खाली कढ़ाई को गर्म किया है 5 मिनट के लिए। मेरी कढ़ाई गर्म हो चुकी है और अभी ये जो हमारा ब्रेड टिन है वो मैं यहाँ पे रखने जा रही हूँ इस टाइप से और ढक्कन लगा लेते हैं। फ्लेम मेरी लो है और 25 से 30 मिनट के लिए हम लोग इसको अच्छे से पका लेते हैं। तो मैं आपको 25 से 30 मिनट के बाद दिखाती हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा केक अच्छे से बेक हो चुका है। वाओ, कितना प्यारा कलर आया है उसको और आप स्पंज देख सकते हो उसका।
बहुत ही दिखने में ही बहुत ही सॉफ्ट नज़र आ रहा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। आप इसको ऐसे भी सर्व कर सकते हो या फिर अगर आपको ग्लेजिंग के साथ सर्व करना है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने थोड़ा सा वाइट चॉकलेट लिया है और इसमें मैं डाल रही हूँ दूध। वाइट चॉकलेट जितना रहेगा दूध उसका आधा रहेगा। तो यहाँ पे मैंने वाइट चॉकलेट गैनेश बना लिया है और इसके ऊपर मैं डाल रही हूँ। ये कम्प्लीटली ऑप्शनल पार्ट है, आप ऊपर से जस्ट ड्राई फ्रूट्स या फिर टूटी फ्रूटी डाल के विदाउट ग्लेजिंग भी सर्व कर सकते हो। मैंने उसको थोड़ा सा और हटके या कुछ न्यू के लिए उसको इस टाइप से बनाया है जो इसको और अमेजिंग बनाएगा। यहाँ पे जो बटर स्कॉच के क्रंच होते हैं जिसको हम लोग प्रैलिन बोलते हैं उसको भी मैं यहाँ पे स्प्रेड कर देती हूँ। जस्ट एक पैन लीजिए, थोड़ा सी चीनी को मेल्ट कर लीजिए। जैसे ही चीनी ब्राउन होते जो नज़र आएगी उसमें आप लोग डाल सकते हो ड्राई फ्रूट्स के टुकड़े, तो वो आपका प्रैलिन बन के न हो जाता है। उसके ऊपर से मैं थोड़ा सा डाल देती हूँ पिस्ता के स्लाइसेस। तो ये देख सकते हैं आप लोग, ये है आपके केक का फाइनल लुक। तो मैं आपको इस प्लेटिंग करके आपको इस दिखाती हूँ। तो ये मेरा butterscotch tea time cake बनके बिल्कुल रेडी हो चुका है। ग्लेजिंग कम्प्लीटली ऑप्शनल है। मैं आप एक एक पार्ट आपको उसके कट करके दिखाती हूँ। देख सकते हैं कितना अमेजिंग बना है और देखिए कितने अच्छे से इजीली स्लाइसेस हो रहे हैं और बहुत ही सुपर सॉफ्ट ये बना है और खाने में बहुत बहुत अमेजिंग लगता है। और दूसरी चीज़, ये जो भी Ingredients मैंने यूज़ किए वो आपके किचन में बहुत ही आसानी से अवेलेबल है। कोई भी Ingredients आपको बाहर से ख़रीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरे ये जो स्लाइसेस है वो कितने अमेजिंग दिख रहे हैं। आप हर एक स्लाइसेस में उसका टेक्सचर देख सकते हैं, कितना परफेक्ट टेक्सचर आया है। Just have a look to this beautiful slice. So आपका ये super delicious, super spongy, super soft butterscotch tea time cake बनके रेडी है। You can serve with and without glazing. ज़रूर बनाइए, मुझे ज़रूर बताइए आपको ये वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं ऐसे ही नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।